नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका साथ की बात में। स्वतंत्रता दिवस को लेकर दिल्ली से कश्मीर तक सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। दिल्ली में लाल किले के आसपास भारी संख्या में सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। खास बात यह है कि दिल्ली पुलिस ने लाल किले के आसपास मोस्ट वांटेड आतंकवादियों के पोस्टर चिपकाए हैं। इस पोस्टर में 6 आतंकियों की फोटो लगी है, जिसमें उनका नाम, उनका पता भी लिखा हुआ है। साथ ही दिल्ली पुलिस ने अपील की है कि अगर कोई भी व्यक्ति देश में इन आतंकियों को देखता है तो तुरंत पुलिस को सूचित करे। दिल्ली पुलिस ने दावा किया है कि ये सभी 6 आतंकी अलकायदा से संबंधित हैं और इनका मकसद भारत में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देना है। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर ये सभी आतंकी न सिर्फ दिल्ली बल्कि पूरे देश भर में आतंकी हमले करके अशांति फैलाना चाहते हैं। इनका मकसद शांति भंग करना और लोगों में डर का माहौल पैदा करना है। दरअसल खुफिया एजेंसियों को इनपुट मिला है कि किसान आंदोलन की आड़ में कुछ उपद्रवी राजधानी में 26 जनवरी जैसी हरकत को अंजाम देने की कोशिश कर सकते हैं। ये बात भी सामने आई है कि आतंकी संगठन ड्रोन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब से कुछ दिनों पहले आप देखेंगे तो जम्मू कश्मीर में कुछ ऐसे संदिग्ध ड्रोन देखे गए। इसी के चलते दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने पहले ही ड्रोन उड़ाने पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। यानी कि ये कहा जाए कि स्वतंत्रता दिवस से पहले ही दिल्ली पूरी तरह से छावनी में तब्दील हो रही है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। दिल्ली से कश्मीर तक सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता कर दी गई है। जितने भी इनपुट्स मिल रहे हैं खुफिया एजेंसियों को, उनके आधार पर ये सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है। खासकर कि लाल किले के आसपास पूरी तरह से एक चक्रव्यूह तैयार कर दिया गया है ताकि कोई भी उस चक्रव्यूह को भेद ना पाए, परिंदा भी पर ना मार पाए। Uttarakhand के हरिद्वार में कुंभ मेले के दौरान फर्जी कोरोना टेस्टिंग का मामला सामने आया। ईडी ने शुक्रवार को इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर 5 डायग्नोस्टिक्स फार्मों के टॉप अधिकारियों के घरों और ऑफिस की तलाशी ली। इस दौरान फर्जी बिल, लैपटॉप, मोबाइल फोन, संपत्ति के कागजात और 30.9 लाख रुपए नगद जब्त किए गए हैं। जांच एजेंसी ने जिन कंपनियों पर छापा मारा उनमें Novus Path Lab, DNA lab, Max corporate services, doctor Lal Chandni labs और नलवा लेबोरेटरीज शामिल हैं। देहरादून, हरिद्वार, दिल्ली, नोएडा और हिसार में तलाशी ली गई। राज्य सरकारें इन्हें पहले 3 करोड़ 40 लाख रुपए का भुगतान भी कर चुकी है।
Uttarakhand पुलिस ने इस मामले में शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद ईडी ने यह जांच शुरू की थी। वाकई ये चौंका देने वाला है। इन प्रयोगशालाओं को Uttarakhand सरकार ने कुंभ मेले के दौरान रैपिड एंटीजन टेस्ट और RT-PCR test कराने का ठेका दिया था। आरोप है कि इन्होंने टेस्टिंग की जितनी संख्या दिखाई उतनी हुई नहीं थी। लिस्ट में बहुत से नाम फर्जी थे, यानी कि टेस्टिंग के नाम पर फर्जीवाड़ा धड़ल्ले से किया गया है। ईडी ने बताया कि उन्होंने कई लोगों के लिए एक ही मोबाइल नंबर, पते और फॉर्म का इस्तेमाल किया। बिना टेस्ट किए ही कई लोगों के नाम इसमें जोड़ दिए गए। इनमें से बहुत से लोग ऐसे थे जो कुंभ गए ही नहीं थे। इन लैब्स के फर्जी नेगेटिव टेस्टिंग की वजह से उस समय हरिद्वार में पॉजिटिविटी रेट 0.18% रहा, जो कि हकीकत में 5.3% था। ये घोटाला जून में सामने आया था। पंजाब के एक व्यक्ति के मोबाइल पर कुंभ में कोरोना जांच कराने का मैसेज आया, जबकि वो हरिद्वार गए ही नहीं थे। उन्होंने इसकी शिकायत दर्ज कराई। इस मामले में आईसीएमआर की सक्रियता पर राज्य सरकार ने मामले की जांच शुरू की। शुरुआत में 1 लाख से अधिक फर्जी कोरोना टेस्टिंग करने की बात सामने आई। दरअसल कुंभ के दौरान राज्य में एक महीने के अंदर कोरोना मरीजों के मिलने की रफ्तार 8,814% की बढ़ोतरी हुई थी। 14 फरवरी से 28 फरवरी तक Uttarakhand में महज 172 लोग संक्रमित पाए गए थे। फिर 1 से 15 अप्रैल के बीच 15,333 लोग कोरोना की चपेट में आए। फरवरी तक यहां हर दिन केवल 30 से 60 के बीच लोग संक्रमित मिलते थे। अप्रैल में यह संख्या बढ़कर 2000 से 2500 हो गई। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर अखाड़े के साधु संत आपस में ही भिड़ते हुए नजर आए थे। खूब बयानबाजी हुई थी, खूब आरोप प्रत्यारोप हुए थे, खूब आरोप पलटवार भी हुआ था। एक दूसरे पर कोरोना फैलाने को लेकर आरोप लगाने लगे। बैरागी अखाड़े ने आरोप लगाया कि कुंभ में संक्रमण सन्यासी अखाड़ों से फैला है। निर्मोही अखाड़े के अध्यक्ष महंत राजेंद्र दास ने कुंभ में बढ़ते संक्रमण के मामलों के लिए अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी को जिम्मेदार ठहराया था और यह आरोप प्रत्यारोप बहुत दिन तक चला। लेकिन वाकई इन सब चीजों में इस तरह से फर्जीवाड़ा अपने आप में सवाल खड़ा करता है कि जिन कंपनियों को जिम्मेदारी दी गई है वो जिम्मेदारी आखिर क्यों नहीं निभाई जाती, आखिर क्यों घोटाले फर्जीवाड़े किए जाते हैं। जहां पर दूसरी लहर में हमने देखा था कि किस तरह से देश की जनता रोती बिलखती अस्पतालों के बाहर दम तोड़ती हुई नजर आ रही थी। चिताएं ऐसे जल रही थी जो मंजर आज तक किसी ने नहीं देखा था। उसके बावजूद भी इस तरह की गड़बड़ घोटाले लगातार सामने आ रहे हैं, वो भी कुंभ मेले में जो कि पूरी तरह से पाक है, जहां पर हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में साधु संत जाते हैं। इसके बावजूद भी वहां पर झूठे RT-PCR की रिपोर्ट बनाई गई नेगेटिव और लोगों को धड़ल्ले से पहुंचाया गया।
यूपी विधानसभा चुनाव 2022, जिस पर सभी की निगाहें टिकी हैं, उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ लोकसभा चुनाव 2019 से ही 2022 की तैयारियों में जुटे हुए हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि बीजेपी का मंथन आज का नहीं बल्कि शुरू से ही शुरू हो चुका है और ये तेजी के साथ बढ़ रहा है। तो आइए आज जानते हैं कि 2019 के लोकसभा में बीजेपी परचम लहराने के बाद यूपी 2022 विधानसभा चुनाव का सफर योगी आदित्यनाथ किस तरह से पूरा कर रहे हैं, क्या कुछ कर रहे हैं, देखिए इस खास रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव में भाजपा को uttar pradesh में 62 सीटें मिलने के बाद उत्साहित राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2022 के राज्य विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी थीं। इसके लिए उन्होंने प्रशासन के हर कोने को चुस्त दुरुस्त करने का काम तेजी से तभी शुरू कर दिया था। योगी ने इस क्रम में विभिन्न विभागों के आला अधिकारियों और जिला स्तर के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठकें भी शुरू कर दी और अधिकारियों के लक्ष्य भी उन्होंने तय कर दिए थे। सूत्रों की माने तो योगी के निर्देश पर मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव ने सभी संबंधित अधिकारियों को पहले ही पत्र भेजकर समीक्षा बैठक की तैयारियों के लिए कह दिया था। योगी और उनकी पार्टी भाजपा को लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद ये समझ में आ गया था कि यदि प्रशासन को निचले स्तर तक ठीक कर लिया जाए और उसे जनता के प्रति जवाबदेह बना लिया जाए तो 2022 की राह आसान हो जाएगी। योगी को ये भी पता है कि लोकसभा चुनाव में मोदी का चेहरा सामने था, लेकिन विधानसभा चुनाव में जनता उनकी और उनके कामों की समीक्षा करेगी। योगी ने इसलिए अपने कामों को लगातार बढ़ाया है और उसकी समीक्षा भी शुरू कर दी है। विकास कार्यों पर हमेशा रही खास नजर। योगी आदित्यनाथ ने कानून व्यवस्था, विकास कार्यों और राजस्व विभाग के निचले स्तर तक की जानकारी प्राप्त की है इन सालों में, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने चिकित्सा विभाग की समीक्षा भी की, जिसमें उन्होंने मुख्य चिकित्सा अधिकारियों से लेकर डॉक्टरों तक की जवाबदेही तय की। अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए कि वे खुद जमीन पर उतरकर कार्य करें। माध्यमिक और बेसिक शिक्षा की रूपरेखा और उसे सुदृढ़ बनाने पर चर्चा की और लक्ष्य भी निर्धारित किए हैं। इसी का फल है कि uttar pradesh में तमाम विकास होते हुए नजर आ रहे हैं। जिले का भ्रमण कर विकास योजनाओं की हकीकत खुद जानी है। 2022 की तैयारी तो बहुत पहले ही बीजेपी ने शुरू कर दी थी। जिले का भ्रमण कर विकास योजनाओं की हकीकत जानी गई। इसके लिए 45 अधिकारियों की टीमों का भी गठन किया गया, जो हर जिले में जाकर विकास कार्यों का निरीक्षण कर सके, और ऐसा हुआ भी। मुख्यमंत्री हर उस मूल मुद्दे को छूना चाहते हैं जो जनता से सीधा जुड़ा हुआ हो। उनके हर भाषण में आप ये सुन भी सकते हैं। 2022 के चुनाव में सीधे योगी की परीक्षा है।
uttar pradesh की राजनीति के कुछ जानकार कहते हैं कि 2019 का चुनाव मोदी और उनकी योजनाओं के नाम पर लड़ा गया, लेकिन 2022 का चुनाव में सीधे योगी की परीक्षा होगी। बीते सालों जो सर्वे हुए उनमें लोगों का कहना है कि योगी की मंशा तो ठीक है, लेकिन उनके अधिकारी काम नहीं करना चाहते, काम जमीन तक नहीं पहुंचा रहे हैं। इसलिए योगी खुद जमीनी हकीकत से रूबरू हो रहे हैं और कमान अपने हाथों में ली है। डीएम एसपी से मुख्यमंत्री तो बैठक करते ही रहते हैं, लेकिन योगी ने मुख्य चिकित्सा अधिकारियों और जिला चिकित्सा अधीक्षकों से भी लगातार बैठकें शुरू की हैं। यही नतीजा है कि ये जो तैयारियां हैं बीजेपी की, या फिर ये कहें कि योगी आदित्यनाथ की, याद से नहीं है बल्कि कई सालों से, या ये कहें कि जब से वो सत्ता में आए हैं तब से ही शुरू हो चुकी है। Bureau report, News World India. देश में कोरोना की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई है। लगातार कोरोना के आंकड़े एक बार फिर से बढ़ने लगे हैं। ऐसे में चिंता बनी हुई है कि कैसे आने वाली तीसरी लहर को रोका जाए, क्योंकि कई राज्य ये कह चुके हैं कि वैक्सीन की कमी है, जिसकी वजह से लोगों को वैक्सीनेशन नहीं हो पा रहा है। लेकिन अब इस रफ्तार में तेजी आ सकती है, वो कैसे, देखिए इस खास रिपोर्ट में। भारत को पहली सिंगल डोज वैक्सीन मिल गई है। शनिवार को अमेरिकी pharma company Johnson and Johnson की कोरोना वैक्सीन को सरकार ने इमरजेंसी यूज अप्रूवल दे दिया है। ये वैक्सीन अमेरिका समेत कई देशों में इस्तेमाल हो रही है। इस वैक्सीन की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये सिंगल डोज वैक्सीन है। इससे पहले कंपनी ने भारत में ट्रायल के लिए भी आवेदन किया था, लेकिन भारत सरकार ने प्रतिष्ठित वैक्सीन निर्माता कंपनियों को ट्रायल में छूट देने का फैसला लिया है। उसके बाद कंपनी ने सीधे इमरजेंसी यूज के लिए 5 अगस्त को अप्रूवल मांगा। 2 दिन बाद ही स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने इस वैक्सीन के इमरजेंसी अप्रूवल देने की जानकारी दी। आइए समझते हैं ये वैक्सीन काम कैसे करती है, कितनी इफेक्टिव है, भारत में कब तक आ सकती है और इस वैक्सीन की खासियत क्या है। अगर प्राइवेट तौर पर ये वैक्सीन आती है तो कितने की मिलेगी। वैक्सीन के बारे में जानना जरूरी। अमेरिकी कंपनी जॉनसन एंड जॉनसन ने इस वैक्सीन को बनाया है। ट्रायल्स में जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन 66% इफेक्टिव साबित हुई है। भारत में प्रोडक्शन के लिए जॉनसन एंड जॉनसन ने हैदराबाद की कंपनी बायोलॉजिकल ई से करार किया है। ये एक सिंगल डोज वैक्सीन है। इस वैक्सीन को WHO भी अप्रूव कर चुका है और फिलहाल करीब करीब 60 देशों में इसे इस्तेमाल किया जा रहा है। वैक्सीन कैसे काम करती है? जॉनसन एंड जॉनसन ने इस वैक्सीन को जेनसन नाम दिया है। ये वायरल वेक्टर वैक्सीन है, यानी कोविशील्ड जैसी ही है। इसमें सेल और एंटीजन को पहुंचाने के लिए एक वायरस का इस्तेमाल किया जाता है।
ये वायरस खुद इतना ताकतवर नहीं होता कि आपको संक्रमित कर सके। जॉनसन एंड जॉनसन के केस में कोरोना वायरस के जीन को एडिनोवायरस में मिलाकर बनाया गया है। ये सेल हमारे शरीर में स्पाइक प्रोटीन्स को बनाता है। यही प्रोटीन बाद में वायरस से लड़ने में इम्यून सिस्टम की मदद करता है। जॉनसन एंड जॉनसन ने इसी तरह इबोला की वैक्सीन भी बनाई थी। क्या कहते हैं ट्रायल्स के नतीजे? वैक्सीन ने अपनी पहली फेज के ट्रायल अमेरिका, जापान, नीदरलैंड और बेल्जियम में किए थे। इसके बाद हर फेज में ट्रायल के दायरे को और बढ़ाया गया। तीसरे फेज में कंपनी ने 17 देशों में वैक्सीन के ट्रायल किए थे। 40,000 से ज्यादा लोगों पर किए गए क्लिनिकल ट्रायल में वैक्सीन की ओवरऑल एफिकेसी 66% पाई गई थी। साथ ही हॉस्पिटलाइजेशन से रोकने में भी वैक्सीन 85% कारगर है। जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन लेने के 4 हफ्ते बाद कोरोना से संक्रमित लोगों में किसी को भी हॉस्पिटलाइज नहीं किया गया था। भारत में भी क्या ट्रायल किया गया? कंपनी ने अप्रैल में भारत में क्लिनिकल ट्रायल के लिए आवेदन किया था, लेकिन भारत सरकार ने अमेरिका, जापान, यूरोप, WHO द्वारा अप्रूव्ड और प्रतिष्ठित वैक्सीन निर्माता कंपनियों द्वारा बनाई जा रही वैक्सीन को भारत में क्लिनिकल ट्रायल से छूट दी। इस वजह से कंपनी ने सीधे इमरजेंसी यूज के लिए आवेदन किया। हालांकि पहले वैक्सीन 100 लोगों को दी जाएगी और 7 दिनों तक इन लोगों की निगरानी की जाएगी। इन 7 दिनों के दौरान किसी तरह के साइड इफेक्ट न होने पर वैक्सीन सभी लोगों को दी जा सकेगी। वैक्सीन की एफिकेसी कम है तो क्या ये कोरोना से बचाएगी? भारत में फिलहाल कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक अवेलेबल है। इन तीनों वैक्सीन की एफिकेसी जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन से ज्यादा है। कंपनी का कहना है कि वैक्सीन की कम एफिकेसी के पीछे ज्यादा लोगों पर किए गए ट्रायल्स की वजह है। कंपनी ने फेज 1 में 4, फेज 2 में 4 और फेज 3 में 3 ट्रायल किए हैं। ये ट्रायल 17 देशों में 40,000 से भी ज्यादा लोगों पर किए गए। साथ ही कंपनी ने कहा है कि कई देशों में ऐसे समय पर ट्रायल किए गए जब वहां कोरोना केसेस पीक पर थे। इस वजह से भी वैक्सीन की एफिकेसी कम है। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका में क्लिनिकल ट्रायल में सामने आया कि Johnson and Johnson vaccine delta और बीटा वेरिएंट के खिलाफ भी इफेक्टिव है। 5 लाख से भी ज्यादा हेल्थ केयर वर्कर्स पर किए गए सर्वे से पता चलता है कि डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ मौत से रोकने में वैक्सीन 95% और हॉस्पिटलाइजेशन से रोकने में 71% इफेक्टिव है। भारत में अब तक कितनी वैक्सीन को मंजूरी मिल चुकी है? देश में इमरजेंसी अप्रूवल पाने वाली ये 5वीं वैक्सीन है। इससे पहले कोविशील्ड, कोवैक्सीन, स्पुतनिक वी और मॉडर्ना की वैक्सीन को मंजूरी मिल चुकी है। कहा जा रहा है कि इस महीने के अंत तक ये वैक्सीन देश में उपलब्ध होगी। क्या बदलेगा वैक्सीन आने के बाद? क्या कुछ बदला जाएगा? तमाम सवाल हैं।
भारत में फिलहाल वैक्सीन के 50 करोड़ डोज दिए जा चुके हैं। हाल ही में रिपोर्ट सामने आई, 28% आबादी को वैक्सीन का एक डोज और 8% आबादी पूरी तरह वैक्सीनेट हो चुकी है। अगर भारत में जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन आती है तो भारत के वैक्सीनेशन प्रोग्राम को रफ्तार जरूर मिलेगी। इसके सिंगल डोज वैक्सीन होने की वजह से एक डोज के बाद ही लोग पूरी तरह वैक्सीनेट हो जाएंगे। तीसरी लहर की आशंका के बीच ये बड़ी राहत होगी। साथ ही इस वैक्सीन को स्टोर करने के लिए एडिशनल कोल्ड सप्लाई चेन की जरूरत नहीं होगी। वैक्सीन के पैक वायरल को 9 से 25 डिग्री तापमान पर 12 घंटे तक रखा जा सकता है। सामान्य तापमान पर वैक्सीन 4 घंटे तक खराब नहीं होगी। कितने डोज मिल सकते हैं? भारत में वैक्सीन प्रोडक्शन के लिए जॉनसन एंड जॉनसन ने हैदराबाद की बायोलॉजिकल ई से करार किया है। अलग अलग रिपोर्ट्स के मुताबिक बायोलॉजिकल ई करीब 7 करोड़ डोज हर महीने बना सकती है, यानी हमारे पास मौजूदा वैक्सीन के अलावा हर महीने 7 करोड़ डोज अतिरिक्त उपलब्ध होंगे। अप्रैल में अमेरिका ने जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन के इस्तेमाल पर रोक लगा दी थी। वैक्सीनेशन के बाद वहां 6 लोगों में खून के थक्के जमने की शिकायत मिली थी। इनमें से एक की मौत भी हो गई थी। उसके बाद अमेरिका ने वैक्सीन के इस्तेमाल पर कुछ समय के लिए रोक लगा दी थी। हालांकि जांच के बाद वैक्सीन पर लगी रोक हटा ली गई। हाल ही में कई लोगों में जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन देने के बाद गुलियन बेरी सिंड्रोम की शिकायत मिली थी। इसमें शरीर का इम्यून सिस्टम स्वस्थ तंत्रिकाओं पर हमला करता है, जिससे शरीर में कमजोरी, हाथ पैर में कंपन आना। हालांकि वैक्सीन और इस सिंड्रोम के बीच में अभी तक कोई कनेक्शन नहीं पता चल सकता है, लेकिन जिस तरह से ये मंजूरी दे दी गई है इस वैक्सीन को, इससे कहीं ना कहीं ये ज़रूर कहा जा सकता है जो वैक्सीनेशन की रफ्तार धीमी पड़ रही है उसमें कहीं ना कहीं तेज़ी लाई जा सकती है, क्योंकि हमारे पास कोवैक्सीन भी है, कोविशील्ड भी है और स्पुतनिक वी भी है। और अब अगर जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन आएगी तो 7 करोड़ डोज हमारे पास हर महीने उपलब्ध होगी। Bureau report, News World India. 2022 का यूपी विधानसभा चुनाव, जिसको लेकर बीजेपी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। बीजेपी चाहती है कि जितने भी मुख्य चेहरे हैं वो सभी अभी से ही ये तैयारियों में लग जाए कि कोई कमी ना रह जाए। इसी वजह से जेपी नड्डा लगातार यूपी का दौरा कर रहे हैं और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा नवनिर्वाचित जिला पंचायत अध्यक्ष और ब्लॉक प्रमुखों को संबोधित करते हुए ये कहते हुए नजर आए कि सभी पदाधिकारी यूपी चुनाव को लेकर अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें। जी हां, आज लखनऊ पहुंचे जेपी नड्डा और 2 दिन यहीं रहेंगे। केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने का काम किया जाएगा। वो कहते हैं कि जनता ने आपको चुनकर भेजा है, आप जनता के नेता हैं, उसके विश्वास के कस्टोडियन है, उसके विश्वास को संभाल कर रखना चाहिए। वहीं पंचायत चुनाव पर नड्डा ने कहा कि योगी सरकार ने लोकतंत्र को मजबूत करने का काम किया है। जिस तरीके से इस महामारी में उनकी सरकार ने त्रिस्तरीय पंचायत के चुनाव कराए, ये सब आपको भारत में ही मिल सकता है। यहाँ के लोकतंत्र की यही खूबसूरती है। नड्डा ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तारीफ करते हुए कहा है कि योगी जी के नेतृत्व में आज यूपी तेजी से तरक्की कर रहा है। दशकों से कई गांव ऐसे थे जहां कभी बिजली नहीं आई, लेकिन मोदी और प्रदेश में योगी के नेतृत्व में आज लोगों के जीवन में रोशनी आ रही है। लगातार uttar pradesh विकास कर रहा है और विकास की इस रफ्तार में तेजी लेकर आए हैं योगी आदित्यनाथ। आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ 2017 के बाद से ही काफी ज्यादा एक्टिव मोड में uttar pradesh में काम कर रहे हैं। सर्वे लगातार हो रहे हैं। इन सर्वे के आधार पर ये बात निकलकर सामने आई है कि योगी आदित्यनाथ की मंशा तो बेहद अच्छी है, लेकिन अधिकारी कहीं ना कहीं चूक कर देते हैं। ऐसे में बीजेपी नहीं चाहती कि ये गलती दोबारा हो, क्योंकि अगर ये गलती दोबारा होती है तो आने वाले समय में इसका नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ सकता है uttar pradesh में, लेकिन बीजेपी ऐसा नहीं चाहती। तो आइए आगे सुनते हैं कि जेपी नड्डा ने और क्या कुछ कहा।
मोदी जी के द्वारा 1 रुपया भेजा जाता है तो पूरे का पूरा 100 पैसा नीचे तक जाता है। इस बात को हमको समझना चाहिए और इसीलिए यह हमारी जिम्मेवारी बन जाती है कि वह 100 पैसा 1 रुपया पूरी तरीके से विकास के काम में लगे, इसकी चिंता करना यह हम जनप्रतिनिधियों की जिम्मेवारी बन जाती है। हमसे जब कई लोग बोलते हैं चुनाव जीतने के बाद मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैं सबको एक बात बोलता हूं, देखो याद रखना, आपको जनता ने चुन के भेजा है, आप जनता के नेता नहीं हैं, आप जनता के विश्वास के कस्टोडियन हैं। उसको विश्वास को संभाल के रखना ये आपकी जिम्मेवारी है, इसको हमको समझना चाहिए और उसकी विश्वास को हम कैसे संभाल के रख सकें इसकी हमको चिंता करनी चाहिए। मित्रों, मैं दूसरी बात भी कहना चाहता हूं। आप सब लोग ग्रास अंतिम क्षेत्र के बिल्कुल जिसको कहते हैं कि प्रजातंत्र को नीचे तक समझने वाले लोग हैं। राजनीति में एजेंडा कौन सेट करता है, इसका हमको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। हम एजेंडा लेने वाले हैं या एजेंडा देने वाले हैं? हम लोगों को दिशा देने वाले हैं और लोगों की बातों को समझ करके उनको दृष्टि देने वाले हैं। लीडर को हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए कि उसको लोगों की समस्याओं को समझ करके एजेंडा सेट करना चाहिए और उस एजेंडा को लेकर के आगे बढ़ना चाहिए। और इसीलिए मैं आप सब लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि आप सब लोग राजनीतिक दृष्टि से अपने आप को परिपक्व बनाते हुए लैस करें। और जब मैं लैस करता हूं तो मैं कहता हूं कि आप आर्ग्यूमेंट्स के साथ लैस करें, चर्चा होनी चाहिए, लोगों को मैदान में पूछना चाहिए। अब uttar pradesh की मैं बात करूं, सौभाग्य योजना में लगभग 80 लाख घरों को बिजली मिली है।
और सारे देश में 2 करोड़ 62 लाख लोगों को बिजली मिली है। मैं लखनऊ के पास के गांव में गया था, उस समय आदरणीय योगी जी ने आपने ही भेजा था कि ये इस गांव को बिजली मिली है, इस गांव में एक बस्ती है उसको बिजली मिली है, आप जा करके देखिए। मैं वहां गया था, उन गरीब लोगों के बीच में मैं बैठा था। ये बिल्कुल एयरपोर्ट से साथ में सटा हुआ गांव है, वहां मैं गया था। वहां मुझे गांव के लोगों ने कहा, बाबूजी फर्क आ गया है बहुत। मैंने कहा क्या फर्क आया? बोलने लगा पहले हम इंजीनियर के पास जाते थे तो बोलते थे खंबा लाओ, बिजली का तार लाओ, आज नहीं कल आएंगे, परसों देखेंगे। और यहां आपने ये सौभाग्य योजना क्या दी कि जेई में, जेई मतलब जूनियर इंजीनियर मेरे पास घूमता है कि फोन पर साइन कराओ, मेरे को शाम तक आपको बिजली देनी है, टारगेट पूरा करना है। ये फर्क आ गया। ये जमीन की बात बता रहा हूं मैं कोई मनगढ़ंत बात नहीं करता, जो जमीन पर घटी है uttar pradesh के अंदर की बात बता रहा हूं आपको। ऐसे फर्क पड़ने की बात है। आयुष्मान भारत मुझे सौभाग्य मिला है। सारी दुनिया में आप जब भी किसी इलेक्शन का एजेंडा होता है, मैनिफेस्टो होता है, कभी सुनने की और समझने की और पढ़ने की इच्छा रखी है। अमेरिका का election, health for all, universal health care, universal health care. अगर यूरोप में किसी देश का इलेक्शन होता है, यूनिवर्सल हेल्थ केयर, यानी सबको हेल्थ का केयर मिले, इसकी चिंता करना ये एक उद्देश्य रहता है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने मैनिफेस्टो में नहीं लिखा, लेकिन आयुष्मान भारत 10 करोड़ 74 लाख परिवार, 50 करोड़ लोग को 5 लाख रुपए का सालाना एक परिवार को हेल्थ कवर दिया गया है। इस बात को समझना चाहिए। 2000 से ज्यादा ऑपरेशन करने की उसमें सुविधा दी गई है। हर साल 5 लाख रुपए। प्रधानमंत्री आयुष्मान, प्रधानमंत्री जय योजना, प्रधानमंत्री जीवन आरोग्य योजना जो है।
तो सात की बात में फिलहाल के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे सात की बात में तमाम उन मुद्दों के साथ जो आपसे जुड़े हुए हैं।